हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं वैद्य, द्रव्य, परिचारक एवं आतुर के गुण। तो हम लोग जानते हैं कि वैद्य क्या होते हैं। वैद्य मतलब डॉक्टर, अर्थात जो भिषग होते हैं। द्रव्य का मतलब कि जो मेडिसिन या जो औषधि होती है उसको हम लोग द्रव्य बोलते हैं। परिचारक अर्थात हम लोग देखते हैं कि हॉस्पिटल में जो रोगी की सेवा करने के लिए जो व्यक्ति नियुक्त होता है, अर्थात स्टाफ नर्स की बात करते हैं। और आतुर अर्थात रोगी व्यक्ति, इनके गुणों के बारे में बात करेंगे। तो इन हर एक यहाँ पर चार चीज़ें हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं, चारों को क्या बोलते हैं, चिकित्सा चतुष्पाद। इसको क्या बोलते हैं, चिकित्सा चतुष्पाद। इसको चिकित्सा चतुष्पाद के नाम से जानते हैं। जब भी पूछे चिकित्सा चतुष्पाद क्या है तो आपको आंसर होगा वैद्य, द्रव्य, परिचारक और आतुर। यहाँ पर हर एक के चार गुण हैं। वैद्य के चार गुण हैं, द्रव्य के चार गुण हैं, परिचारक के चार गुण हैं, आतुर के चार गुण हैं। कहीं ना कहीं चार गुणे चार इक्वल टू टोटल सोलह गुणों की बात करेंगे। अगर देखेंगे कि इस चिकित्सा चतुष्पाद अर्थात वैद्य के चार, द्रव्य के चार, परिचारक के चार, आतुर के चार, हर एक के चार, फोर इंटू फोर इंटू सोलह गुणों की बात करेंगे। एक एक करके हम लोग बात करते हैं। पहले हम श्लोक के माध्यम से बात करेंगे, उसके बाद हम लोग उसको समरी फॉर्म में आपको एक इजीली याद हो जाए उस फॉर्म में देंगे। तो अंतिम तक बने रहिए वीडियो में। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखेंगे वैद्य के चार गुण। तो देखेंगे यहाँ पर पहले लाइन में देखेंगे श्रुते पर्यावदत्वम पहला गुण हो गया, बहुसो दृष्ट कर्मता दूसरा गुण हो गया, दाक्ष्यम तीसरा गुण है, शौचम इति चौथा गुण है, गेयम वैद्य गुण चतुष्टयम, ये वैद्य के चार गुण होते हैं। क्लियर कट कर रहा है, गेयम वैद्य गुण चतुष्टयम अर्थात वैद्य के चार गुण कौन कौन से हैं, श्रुते पर्यावदत्वम, बहुसो दृष्ट कर्मता, दाक्ष्यम, शौचम इति गेयम वैद्य गुण चतुष्टयम। तो एक एक करके हम लोग समझ लेंगे, समझ लेंगे तो इजीली याद हो जाएगा। श्रुत का मतलब क्या है, श्रुते पर्यावदत्तम, जो पहले की जो पढ़ाई लिखाई की परंपरा थी, गुरुकुल की परंपरा थी, वहाँ पर जो गुरुजन होते थे, ऋषि मुनि होते थे, वो लेक्चर देते थे, अपने शास्त्रों का ज्ञान उनको याद होता था वो देते थे, और जो शिष्य होते थे वो क्या करते थे, सिर्फ सुनते थे। श्रुत मतलब सुनकर शास्त्रों का अच्छी प्रकार से उसको याद करते थे, कंठस्थ करते थे, इसलिए बोला है श्रुते पर्यावदत्तम। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि शास्त्र का अच्छी प्रकार ज्ञान रखना। ज्ञान कब रखेंगे, जब किसी बात को अच्छे से सुनेंगे। सूर्य श्रुते पर्यावदत्तम, तो शास्त्र का अच्छी प्रकार से ज्ञान रखना, चाहे सुनकर चाहे पढ़कर। दूसरा पॉइंट है बहुसो दृष्ट कर्मता, तो ये दूसरा हो गया बहुसो दृष्ट कर्मता। तो देखेंगे कि जब हम लोग फर्स्ट ईयर में होते हैं तो आ, क्या करते हैं कि आ, क्लासेस करते हैं, सिर्फ क्लासेस करते हैं, कोई कोई भी आईपीडी में ड्यूटी नहीं लगती है। लेकिन जैसे ही हम लोग फर्स्ट ईयर कंप्लीट करके सेकेंड में जाते हैं, जब क्लिनिकल ड्यूटी लगती है, वार्ड में या आईपीडी में ड्यूटी लगती है, तो वहाँ पे क्या करते हैं, तो यहाँ पर तीन चीज़ें हैं कि आप बार बार आपकी ड्यूटी शिफ्ट के हिसाब से होती है और पेशेंट को बार बार देखते हैं और देखते हैं कि कौन सी मेडिसिन बन रही है, रसशास्त्र हो, भैषज कल्पना हो, मेडिसिन के बारे में अच्छे से ज्ञान रखते हैं, और साथ ही साथ वार्ड में पेशेंट को जो मेडिसिन दी जाती है उसके बारे में अच्छे से देखते हैं। तो इसलिए यहाँ दिया हुआ है कि अनेक बार रोगी औषध निर्माण तथा औषध प्रयोग का प्रत्यक्ष दृष्टा होना, तो बहुसो बहुसो दृष्ट कर्मता मतलब चाहे आप बार बार रोगी को देखिए और जो बन रही औषधि है उसके बारे में देखिए, और जो औषधि बन गई है उसको जो तैयार हो रही है और साथ ही साथ उसका जो प्रयोग हो रहा है, प्रैक्टिकल यूज हो रहा है पेशेंट पे, उसको देखना बहुसो दृष्ट कर्मता कहलाता है। तीसरा पॉइंट है दाक्ष्य, अर्थात दक्ष का मतलब होता है कुशल होना। दक्ष का मतलब कि समय के अनुसार युक्ति की कल्पना करने में समर्थ होना। कहने का मतलब अगर कोई औषधि नहीं है तो उसके बदले में कोई अन्य औषधि देना, कोई इमरजेंसी ड्यूटी आ गई तो उसको जैसे तैसे एन पे एन के एन प्रकार उसको ठीक करना, मतलब दक्ष की कंडीशन आती है। दक्ष मतलब कुशल हो गया। शौच, डॉक्टर या वैद्य जो भी होंगे वो बहुत साफ सुथरे रहेंगे, नहाए नहाए धुले रहेंगे, साथ ही साथ स्वच्छ कपड़े पहनेंगे, उनकी जो बोली भाषा होगी वो अच्छी होगी, तो वो शौच की कंडीशन में आता है। ये चार गुण है, श्रुते पर्यावदत्तम, बहुसो दृष्कर्मता, दक्ष और शौचम, ये चार वैद्य के गुण होते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट और ऐड करना चाहेंगे। एक वैद्य थे लोलिम्बराज, उन्होंने वैद्य शब्द के लिए उन्होंने वैद्य शब्द न प्रयोग करके पीयूष पाणी शब्द का प्रयोग किया है। वैद्य के लिए उन्होंने पीयूष पाणी, याद रखिएगा, वैद्य के लिए पीयूष पाणी पूछा जाता है, पीयूष पाणी किसके लिए आया, वैद्य के लिए, द्रव्य के लिए, परिचारक के लिए, आतुर के लिए। तो सही जवाब होगा वैद्य के लिए पीयूष पाणी शब्द का प्रयोग किया है। अब आइए देखते हैं द्रव्य के गुण। यहाँ श्लोक में देख रहे होंगे, बहुता तत्र युगत्वम अनेक विध कल्पना संपत चेति चतुष्को अयम द्रव्याणाम गुण उच्यते। देखेंगे सभी श्लोक में चार आएगा, चतुष्को अयम द्रव्याणाम गुण उच्यते। जो द्रव्य के चार गुण बताए गए हैं कौन कौन से? पहला गुण है आपका बहुता, दूसरा गुण है युगत्वम, तीसरा गुण है अनेक विध कल्पना, चौथा गुण है संपत। तो एक एक करके बात करेंगे। तो बहुता का मतलब, बहुता का मतलब कि जो औषधि है, जो द्रव्य है, वो उसकी अवेलेबिलिटी या उसकी जो उपस्थिति बहुत अधिक मात्रा में होनी चाहिए। जब ये बहुत अधिक मात्रा में रहेगी तो ज़्यादा ज़्यादा यूज होगा और अधिक से अधिक रोगों में लाभकर होगा। दूसरा है युगत्वम। युगत्वम का मतलब यहाँ पर दिया औषधियों का व्याधि नाशन में समर्थ होना। जो औषधि हम लोग प्रयोग कर रहे हैं चिकित्सा के पर्पज से, वो औषधि उस रोग को नाश करने में समर्थ होना चाहिए, उसको बोला गया युगत्वम। युगत्वम मतलब कि जिस बीमारी में यूज कर रहे हैं उस बीमारी को नाश समाप्त करने में समर्थ होना चाहिए, उसको बोलते हैं युगत्वम। उसके बाद देखेंगे अनेक विध कल्पना। अनेक विध कल्पना का मतलब कि जो औषधि प्रयोग करते हैं वो औषधि के का प्रयोग अनेक रूप में हो सके। कैसे? मान लीजिए कोई रोगी चूर्ण नहीं खा पाता है तो उसको टेबलेट रूप में दे सकते हैं, कोई टेबलेट नहीं खा पाता है तो उसको काढ़े के रूप में दे सकते हैं, कोई काढ़ा नहीं पी पाता है तो उसको चूर्ण के रूप में दे सकते हैं। तो मतलब कि जो औषधि हो वो कहीं ना कहीं स्वरस के रूप में हो, कल्क के रूप में हो, चूर्ण के रूप में हो, वटी के रूप में हो, अवलेह के रूप में हो, क्वाथ के रूप में हो, तो अनेक विध कल्पना। तो ये भेषज कल्पना पढ़ेंगे तो इसका अनेक विध कल्पना का मतलब जैसे हम लोग देखते हैं टेबलेट फार्म में है, सिरप फार्म में है, चूर्ण फार्म में है, तो ये अनेक विध कल्पना का मतलब हुआ। उसके बाद देखेंगे संपत। संपत का मतलब कि जो औषधि होनी चाहिए नवीन होनी चाहिए, अर्थात बहुत पुरानी नहीं होनी चाहिए। जब जो औषधि नवीन रहेगी, जब ताज़ी औषधि रहेगी तो अपने रस गुण वीर विपाक, संपत्ति का मतलब कि औषधि जो है अपने रस गुण वीर विपाक आदि गुणों से युक्त रहेगी। जब रस गुण वीर विपाक से युक्त रहेगी तब कहीं ना कहीं ये औषधि अच्छे ढंग से उस रोग में काम करेगी। तो इस तरह से संपत्ति, बहुता योगत्वम, अनेक विधि कल्पना और संपत्ति, ये हम लोगों ने चार गुण द्रव्य अर्थात औषध के देखे हैं। यहाँ देख रहे होंगे आचार्य वाग्भट ने भी द्रव्य अर्थात औषध के चार गुण बताए हैं जो कि आपको इजीली याद हो जाते हैं। बहुकल्पम, बहुगुणम, संपन्नम, योग्यम औषधम। जो औषध होता है उसके चार गुण कौन है? बहुकल्प, बहुगुण, संपन्न और योग्य। ये चार गुण आचार्य वाग्भट ने बताए हैं। यहाँ देखेंगे उसके बाद परिचारक के चार गुण। परिचारक को हम लोग उपचारक भी बोलते हैं, जिसको हम लोग नर्सिंग स्टाफ भी बोलते हैं। भेल ने, एक आचार्य थे भेल, उन्होंने परिचारक शब्द न प्रयोग करके, उन्होंने परिचारक न शब्द प्रयोग करके परिस्रावी, क्या शब्द प्रयोग किया है? परिस्रावी, परिस्रावी शब्द का प्रयोग किया, याद रखिएगा। तो भेल ने परिचारक के जगह पे परिस्रावी शब्द का प्रयोग किया है। अब देखते हैं चरक ने क्या बोला है परिचारक के चार गुणों में। तो पहले देखेंगे उपचारज्ञता। उपचारज्ञता दाक्ष्यम, उपचारज्ञता दाक्ष्यम अनुरागश्च भर्तरी शौचम च एति चतुष्को अयम गुणम परिचरे च जने। ये परिचर्य अर्थात परिचारक के चार गुण हैं। कौन कौन से? उपचारज्ञता, दाक्ष्यम अथ अनुरागश्च भर्तरी और शौच। तो यहाँ पर चार पॉइंट कौन कौन से? उपचारज्ञता। उपचारज्ञता का मतलब ये हुआ कि सेवा कार्य का पूर्ण ज्ञान होना। जो नर्सिंग स्टाफ होता है जब वो पढ़ाई करता है तो उसकी भी ड्यूटी लगती है वार्ड में और उसकी पूरा पूरा नॉलेज होना चाहिए, उसकी पढ़ाई होती है तो उसको सेवा भाव का पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। ये है उपचारज्ञता। दूसरा है दाक्ष। दाक्ष का मतलब वो चतुर होना चाहिए। दक्ष का मतलब कहते हैं चतुर, वो चालाक होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि रोगी कुछ भी बोल रहा हो तो रोगी के अनुरूप नहीं चलना चाहिए, जो डॉक्टर या वैद्य ने कहा है उसके अनुरूप चलना चाहिए। उसके बाद देखेंगे अनुराग भर्तरी। भर्तरी मतलब होता है मालिक, भर्ता मतलब जो आपका भरण पोषण करे, क्योंकि जब आप ड्यूटी करते हो तो कहीं ना कहीं जब ड्यूटी के बदले में आपको पैसा मिलता है, आपका परिवार चलता है, तो भर्तरी यहाँ रोगी के लिए आया है, भर्तरी यहाँ रोगी के लिए आया है। तो अर्थात अपने रोगी के प्रति प्रेम होना चाहिए, क्योंकि जिस हॉस्पिटल में जो नर्सिंग स्टाफ बहुत अच्छे होते हैं वो अपने रोगी के बहुत स्नेह करते हैं, वो पेशेंट जल्दी जल्दी ठीक होता है। उसके बाद देखेंगे शौच। शौच का मतलब वो जो उपचारक या जो नर्सिंग स्टाफ, शौच अर्थात स्वच्छ होने चाहिए, उस साफ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए, स्नान किए होने चाहिए। ये चार गुण अर्थात उपचारज्ञता, दाक्ष्य, अनुराग, भर्तरी और शौच, ये चार गुण परिचारक के होते हैं। परिचारक को आचार्य भेल ने परिश्रावी शब्द का प्रयोग किया है।
तो यहाँ देख रहे होंगे आतुर के चार गुण कौन कौन से हैं? स्मृति, निर्देशकारित्वम, अभिरुत्वम, अथापि च ज्ञापकत्वम च रोगाणाम आतुरस्य गुणा स्मृत। ये आतुर के चार गुण कौन कौन से होते हैं? पहला पॉइंट है स्मृति, दूसरा पॉइंट है निर्देशकारित्वम, तीसरा पॉइंट है अभिरुत्वम, चौथा पॉइंट है ज्ञापकत्वम। तो एक एक करके बात करेंगे। स्मृति का मतलब क्या होता है कि स्मृति का मतलब कि जो रोगी व्यक्ति होना चाहिए वो इस, उसकी स्मरण शक्ति अच्छी होनी चाहिए, उसका यादाश्त अच्छा होना चाहिए। मान लीजिए कोई रोगी व्यक्ति है, जब वैद्य या डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर उसको दवा देते हैं कि कोई कौन सी दवा सुबह खानी है, कौन सी दोपहर में खानी है, कौन सी शाम में खानी है, कौन सी रात में खानी है, या क्या चीज़ खाने के साथ खाना है, खाने में क्या क्या परहेज करना है, क्या क्या नहीं खाना है, इस तरह की जो बातें बताई जाती है, जब कोई उसकी यादाश्त स्मरण शक्ति अच्छी नहीं होगी तब तक वो व्यक्ति जल्दी से ठीक नहीं होगा। इसलिए स्मृति मतलब स्मरण शक्ति अच्छी होनी चाहिए। दूसरा पॉइंट है निर्देशकारित्वम, अर्थात जो भी वैद्य या डॉक्टर बता रहे हैं, जो सलाह दे रहे हैं, उसको अच्छी प्रकार से मानने वाला जो रोगी होगा वो जल्दी ठीक होगा। उसको देखेंगे अभिरुत्वम। अभिरुत्वम मतलब हो जाएगा निर्भय। अभिरुत्वम मतलब निर्भय, निर्भयी अर्थात वो डरा नहीं होना चाहिए। अभिरुत्व मतलब ऐसा नहीं कि उसको रोग हो गया हो तो बहुत डर जाए, ऐसा अगर रोगी होगा तो जल्दी ठीक नहीं होगा। तो इसलिए आतुर के चार गुण मतलब जो जो रोगी जल्दी से ठीक होना चाहता है उसके अंतर्गत अभिरुत्वम अर्थात वो निडरता, निडर होना चाहिए, अर्थात डर, डर, डरा नहीं होना चाहिए। अभिरुत्वम मतलब निर्भयी होना चाहिए। उसको देखेंगे ज्ञापकत्वम। ज्ञापकत्वम का मतलब कि जो भी उसको बीमारी हुई हो, जो जो समस्या हो रही हो, डॉक्टर के सामने अच्छे से कह सके, अपनी हर एक बात बता सके जो उसके साथ समस्या हो रही है, उसको बोलते हैं ज्ञापकत्वम। ये है चार पॉइंट। स्मृति, निर्देश, पहला पॉइंट है स्मृति, दूसरा पॉइंट है निर्देशकारित्वम, तीसरा पॉइंट है अभिरुत्वम, चौथा पॉइंट है ज्ञापकत्वम। इस तरह से हम लोगों ने आतुर के चार गुण देख लिए। आइए अब बात करती हैं, अब हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से समराइज फॉर्म में इसको हम बता सकते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। लास्ट में देख रहे हो हम लोग समराइज फॉर्म में आपको ऐसे भी याद कर सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है श्लोक याद करना और पॉइंट याद करना। आप इस पॉइंट को याद कर लीजिए कि पहला पॉइंट है विसर्ग। विसर्ग मतलब वैद्य के गुण कौन कौन से होते हैं, तो देखेंगे श्रुत पर्यावदत्व, बहुदृष्ट कर्मत्व, दाक्ष्य, शौच। द्रव्य अर्थात औषध के क्या क्या गुण हैं, बहुता, योगत्वम, अनेक विध कल्पना और संपद। और तीसरे नंबर परिचारक, जिसको हम लोग स्टाफ नर्स भी बोलते हैं, उसका जो गुण चार गुण है, उपचारज्ञता, दाक्ष्य, अनुराग भर्तरी, शौच। उसके बाद देखेंगे रोगी के चार गुण कौन कौन से हैं, स्मृति, निर्देशकारित्व, अभिरुत्व और ज्ञापकत्व। प्रश्न पूछता है अभिरुत्व किसका गुण है, तो ये रोगी का गुण है, तो ये आपको याद रहेगा तो आपके एमसीक्यू ऑटोमेटिक बन जाएंगे। उसके बाद देख रहे होंगे यहाँ पर कुछ कॉमन चीजें हैं। विसर्ग अर्थात वैद्य के चार गुण में एक दाक्ष्य है और एक शौच है। उसी प्रकार से देख रहे होंगे परिचारक अर्थात स्टाफ नर्सिंग के चार गुणों में एक दाक्ष है, दूसरा शौच है। तो पूछता है दाक्ष और शौच किसके गुण माने गए हैं, तो आपको एक याद रहेगा तो सीधे भिषक मारेंगे, लेकिन अगर पूरा याद रहेगा तो आप कहेंगे दाक्ष और शौच ये भिषक अर्थात वैद्य और परिचारक अर्थात स्टाफ नर्स दोनों के गुण माने गए हैं। तो आपको इजीली याद हो जाएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अनेक विधि कल्पना ये औषध का गुण होता है। तो इस तरह से हम लोग का ये पॉइंट कंप्लीट होता है। धन्यवाद।